Hello students, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और एक अभी अभी जो है एक अच्छी न्यूज़ और मैं बता रहा हूँ आपको। अभी जो cbse बोर्ड था उन्होंने क्लास टेंथ के रिज़ल्ट के लिए डेट तो कंफर्म कर दी थी, लेकिन टाइम कंफर्म नहीं किया था, तो टाइम भी कंफर्म कर दिया गया है। हमारे पास एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो आ चुकी है और ये देर रात जो है अपलोड कर दी गई थी वेबसाइट पर। और इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ कि आप कैसे कैसे जो है रिज़ल्ट देख सकते हो और कब रिज़ल्ट आएगा। ठीक है, वैसे मैं लाइव आऊँगा अपने चैनल पर अगर मुझे टाइम लगा तो। आप यहाँ पर अपनी डेट डिटेल्स डालकर मेरे यहाँ से भी चेक कर सकते हो। तो चलिए हम लेटर पढ़ लेते हैं, इसमें है क्या। तो देखिए, notification of result declaration class tenth examination 2020। Result of class 10th examinations 2020 conducted by CBSE will be declared tomorrow afternoon. तो आपका जो रिजल्ट है वो आफ्टरनून में आएगा। Following is inform to the stakeholders. अब आप कहाँ कहाँ चेक कर सकते हो, तो पहले सबसे पहले है रिजल्ट्स ऑन नेट। तो नेट से आप चेक कर सकते हो C, C B S E dot nic dot in से, या C B S E results dot nic dot in से, या फिर results dot nic dot in से। उसके बाद है रिजल्ट्स टू स्कूल। आप अपने स्कूल से भी रिज़ल्ट चेक करवा सकते हो, वहाँ पर आपको फ़ोन वगैरह करना पड़ेगा, या फिर आप ऑफिशियल जो ईमेल आईडी है वहाँ से भी चेक कर सकते हो। The schools will automatically get their entire school result on their newly created official email IDs already informed by the board. यानी कि जो स्कूल की ईमेल आईडी है उस पर रिज़ल्ट डाल दिया जाएगा बोर्ड के द्वारा, तो आप अपने स्कूल से भी पूछ सकते हैं अपना रिज़ल्ट। तीसरा है CBSE goes digital and mobile, यानी कि आप डिजी लॉकर के थ्रू, ये एक ऐप है जो आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करोगे, वहाँ से भी आप रिज़ल्ट चेक कर सकते हो। उमंग ऐप के थ्रू भी कर सकते हो और एसएमएस और ईमेल के थ्रू भी आप रिज़ल्ट अपना चेक कर सकते हो। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ पढ़कर। CBSE will provide academic documents of class 10th and class 12th digitally, यानी आप मार्कशीट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट वगैरह, पास सर्टिफिकेट, स्किल सर्टिफिकेट जो है through its own academic repository Parinam Manjusha which is integrated with DigiLocker. आप डिजी लॉकर के थ्रू ये सब अपना डाउनलोड कर सकते हो।
अब आपको करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको ये ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, फिर उसके बाद लॉगिन करना पड़ेगा। इसमें लॉगिन कैसे होगा, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा और उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आप इसमें लॉगिन हो जाओगे, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। फिर है एसएमएस के थ्रू, एसएमएस में आप एसएमएस कर सकते हो, सी बी एस ई टेन लिखकर स्पेस देना है और अपना रोल नंबर लिख देना है, फिर स्पेस देना है, फिर एडमिट कार्ड आईडी लिख देनी है और इसको आपने इस नंबर पर भेज देना है double seven three eight two double nine eight double nine. और आपको जो रिज़ल्ट है वो थोड़ा टाइम लगेगा, उसमें दो तीन मिनट लगेंगे, पाँच मिनट भी लग सकते हैं, लेकिन आपका रिज़ल्ट जो है मैसेज के थ्रू बता दिया जाएगा। उसी तरह से उमंग ऐप से भी आप अपना डाउनलोड कर सकते हो रिज़ल्ट, उसमें भी आपको यही करना पड़ेगा। आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहाँ वो आपको डालना पड़ेगा, ओटीपी आएगा, ओटीपी डालोगे और आप अपना रिज़ल्ट डाउनलोड कर पाओगे। उसके बाद आप जो रिज़ल्ट है वो फ़ोन नंबर के थ्रू भी मंगा सकते हो। अगर आप दिल्ली में रहते हो तो, तो आपके लिए नंबर है two four three double zero six double nine. लेकिन अगर आप पूरे किसी भी कंट्री के हिस्से से आते हो तो आपके पास रोल नंबर है आपका zero double one two four three double zero six double nine. तो इस तरह से भी आप रिज़ल्ट चेक कर सकते हो। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो इस वीडियो में आपके लिए यही इन्फॉर्मेशन थी। तो इस वीडियो में इतना ही बताना चाहता था। Thanks for watching this video.